गूर्णिंग इस्टुनेंट्स कैसे हैं आप लोग आप लोग अच्छे होंगे अच्छे ही रहिए यहीं आपके लिए अच्छा भी ओके यह जो लॉगडाउन है आपको परिसान करके रख दिया इस्पेसली मुझे देखे क्लास टेंथ में कल मैं आपके लिए एक पोएम ने उद्देश ही तो जिन्दगी का भजन यानि की जिन्दगी का उद्देश क्या है तो आए जानते क्या है उद्देश लेकिन इससे पहले मैंने आपको उद्देश कल मैंने बता दिया था उद्देश क्या है या भजन क्या है तो आए चलते हैं भजन करते हैं क्या पोएम है इंपार्ट में बिटा होता है कोई भी ग्यान देना ओके या कोई इन्फॉर्मेशन देना इस पोएम में जो पोएट है इस डब्लू लॉंग फैलो वह हाई मोरल यानि उच्छ नायतिक्ता का ग्यान देते हैं क्या जरुबवत है अब उच्छ नायतिक्ता कि किसी को और कोई नहतिकता मांता तो है नहीं सोटा था? थार्ड फॉर्थ में तब मैं e subject पड़ता था नायतिक सिक्श्छा का. तो नायतिक सिक्शा में ज है वो मैं अच्छी ची बाते सुनता था हो था लेकिन माना हास तक एक भी नहीं तो देखे इस पोएम में जो पोएट है वो हाई मोरल यानि कि उच्छ नैतिकता के बारे में बताते हैं ग्यान देते हैं वे कहते हैं that life is a reality कि जिन्दिकी जो है वो वास्तविक किते कठीन मतलब बाते हो रहे हैं अब सर के उपर निकल ली है वो कहते हैं that life is a reality कि जिन्दिकी जो है वो वास्तविक है and should be taken quite seriously और इसको बिल्कुल गंभीरता से quite miss sorry बिल्कुल quite miss बिल्कुल seriously miss गंभीरता से तो इसको बिल्कुल गंभीरता से लिया जाना चाहिए यह जो शुड़ भी टेकन आया है ना यह पेटा आपका पैस्सिव है इसको याद रखिएगा subject कहा है subject कहा है subject कहा है subject है life okay यहाँ है यह life should be taken लेकिन इसको देखो कितने स्टैंडर्टाइक से लिखा गया है जिसने भी लिखा हूं मैंने तो लिखा नहीं life is a reality life जो है वास्तिविक है and should be taken और life को बिल्कुल गंभीरता से लिया जाना चाहिए बाई का huge हर जिएगे passive में नहीं करते okay life is full of struggle जिंदगी जो है वो संघर्सों से struggle से भरी पड़ी है yeah and difficulties और कठिनाईयों से भी भरी पड़ी है and is like a battlefield और यह एकदम युद्ध का मैदान है युद्ध तो मेरा होने लगा है तुम लोगों के साथ और जो है यह एक battlefield है यानि कि एक जुद्ध का मैदान है क्या जिंदगी we should face it इसको हमें हमेसा कैसे सहना चाहिए face करना चाहिए it bravely कैसे बहादूरी के साथ अरे इतने बहादूर भी नहीं हो to achieve our goals in life जिंदगी में हमारे जो लक्ष हैं उनको achieve करना यानि पाना we should be patient अपने धैर रखना हमें रखना चाहिए and hard working और कठिन परिश्रम करना चाहिए यानि इंड्रेश्टियस परसन बनना चाहिए यहां पर देखे to achieve आया ना थोड़ी सी ग्रामर समल लेते तो बड़ा अच्छा रहता है to achieve जो है वो आपका infinitive है कोई infinitive ही आपका subject बनके आ सकता है अच्छा आपको इस बहुत है यह भी आपके subject बन जाते है तो I hope आपको यह central idea समन में आया होगा central idea के चक्कर में बेटा मत पड़ो चाल लाइंग की पोयम तयार करो यहीं आपके लिए अच्छा है इससे full के full marks आते हैं और easy भी होती है तो I hope आपको सबको समन में आहीं गया होगा मेरा इसारा चलिए गुद दे